नाबालिक के लिए सच गया शादी का मंडब 16 साल की उमर में शादी करने जा रही थी लड़की फिर पुलिस ने की एंट्री तो खुल गई सारी पोल उतरकाशी से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर हर कोई हैरान है बाल विवाह सुनकर आप पुराने जमाने के खयालों में खो जाते हैं लेकिन बाल विवाह का एक किस साव तरकाशी के कुमार कोट गाउं में सुनने को मिला है जहाँ एक सोरा साल की लड़की के हातों में महंदी लग चुकी थी हर्याना से बारात भी निकल चुकी थी लेकिन तब ही कुमार कोट गाउं में पुलिस की एंट्री हो गई पुलिस को सूचना मिली थी कि गाउं की नाबालिक लड़की की शादी हो रही है जिसके बाद पुलिस बारात से पहले ही गाउं में पहुँच गई और पुलिस को देख शादी के मंडब में हरकम मच गया जैसे ही बारातियों को शादी में पुलिस की एंट्री का पता चला तो बारात आधे रास्ते से वापस लोट गई पुलिस के साथ डुंडा के तहसिलदार और चाइल्ड वेलफेर कमिटी की टीम भी गाउं में पहुची थी एक सुचना संग्यान में सुचना आई थी DCR को सुचना मिली थी कि कुमार को टेपरा गाउं में एक नाबालीक लड़की है उसकी शादी की जारी है पुलिस को जैसे ही मामले की भनक लगी तो पुलिस ने गाउं में दस्तक दे दी वहीं आपको बता दें कि हाई स्कूल प्रमान पत्र के अनुसार बालीका की उम्र महद 16 साल बताई गई है वहीं नाबालिक दुलहन बनने जा रही लड़की और उसकी मा को वन स्टॉप सेंटर में रखा गया है फिलहाल मामले में आगे की कारवाई शुरू की गई है लेकिन बालीका बहदू बनने जा रही नाबालिक लड़की को पुलिस ने शादी करने से रोक दिया जिसकी हर कोई तारीफ कर रहा है उत्तरकाशी से उंकार बहुगुणा के साथ येरी रिपोर्ट उत्राखंडिताथ